हेलो डियर पेरेंट्स, आज हम बात करेंगे बच्चों में सर्दी जुकाम के बारे में। सर्दी जुकाम बच्चों में इतना कॉमन होता है कि इसका नाम ही कॉमन कोल्ड दे दिया गया है। अक्सर देखा जाता है कि बच्चों को सर्दी जुकाम खांसी लग जाती है और ये प्रॉब्लम इतनी कॉमन है कि जो स्पेशली बच्चे पाँच साल से कम उम्र के होते हैं उनको साल में छः से आठ बार सर्दी जुकाम लगना आम बात है। और इसमें पेरेंट्स ये चाहते हैं कि उनके पास कुछ ऐसे होम टेक्निक्स हो, कुछ होम रेमेडीज़ हो जिससे बच्चों को आसानी से हम आराम दे सकें। तो आज मैं बात करने वाला हूँ आठ ऐसे घरेलू उपाय के बारे में जिसकी मदद से हम बच्चों को सर्दी जुकाम खांसी में आसानी से घर पे आराम दिला सकते हैं, तुरंत आराम दिला सकते हैं। तो वीडियो को ज़रूर अंत तक देखिएगा। इस वीडियो में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि कॉमन कोल्ड के लक्षण क्या होते हैं, इसके कारण क्या होते हैं, कॉमन कोल्ड से हम अपने बच्चों को कैसे बचा सकते हैं और कब ऐसी इलनेस में हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए या इमरजेंसी विजिट करना चाहिए। सबसे पहले तो ये समझते हैं कि कॉमन कोल्ड या सर्दी जुकाम या फिर जिसे हम फ्लू लाइक इलनेस कहते हैं, ये क्यों होता है। तो इसका जो मुख्य कारण है ये वायरल इन्फेक्शन होते हैं अक्सर, और जो ये वायरल इन्फेक्शन होते हैं वो हमारे ब्रीदिंग सिस्टम के ऊपरी हिस्से को, मतलब नाक में, गले में, मुंह में, टॉन्सिल में, और जो ब्रीदिंग सिस्टम का ऊपरी हिस्सा है उसको, जिसे हम अपर रेस्पिरेटरी सिस्टम बोलते हैं, उसमें ये वायरल इन्फेक्शंस होते हैं। तकरीबन दो सौ ऐसे वायरसेस हैं जो कॉमन कोल्ड करते हैं। इस बीमारी में जो मुख्य लक्षण होते हैं वो है बच्चों को सर्दी होती है, नाक बहने लगता है, नोज़ ब्लॉक होती है, स्नीजिंग होती है, हल्का बुखार आता है, गले में दर्द होता है, कभी-कभी बॉडी पेन या हेडेक होता है, और इसके साथ धीरे-धीरे बच्चों को कुछ दिन के बाद खांसी भी शुरू हो जाती है। तो ये जो है ये साधारणतः कॉमन कोल्ड के लक्षण होते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि अगर बच्चों को जो सर्दी जुकाम कॉमन कोल्ड लग जाए तो हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहली चीज़ तो हमें ये करना चाहिए कि अगर बच्चे को बुखार आ रहा है तो बुखार को आप रेगुलरली मेज़र करें। अगर जो टेम्परेचर हम आर्म पिट में देखते हैं अगर नाइन्टी नाइन के ऊपर है तो उसको हम बुखार मानेंगे, उसके लिए हम पैरासीटामॉल की दवाई देंगे। पैरासीटामॉल की दवाई कैलपॉल, क्रोसिन के नाम से आती है। मैंने बुखार के ट्रीटमेंट के बारे में बच्चों के एक डिटेल्स, अ, वीडियो बनाया है, उस वीडियो को आप ज़रूर देखें ताकि बच्चों की जो बुखार की प्रॉब्लम है उसमें आप बच्चों को आसानी से रिलीफ दिला सकें। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हम डिस्कस करेंगे आठ इंपॉर्टेंट टिप्स जिनकी मदद से हम घर पे बच्चों को सर्दी जुकाम से तुरंत आराम दिला सकते हैं। तो इसमें जो सबसे नंबर वन टिप है, टिप है वो है स्टीम इनहेलेशन। तो बच्चों में जो स्टीम इनहेलेशन है वो बहुत हेल्पफुल होती है। छोटे बच्चों की जो नोज़ है वो ब्लॉक हो जाती है नेजल कंजेशन से, तो उसमें स्टीम बहुत हेल्प करता है। तो स्टीम को दो तरीके से हम दे सकते हैं। एक तरीका स्टीम देने का ये होता है कि आप बच्चे को गोद में लेके चार से पाँच फीट पे थोड़ा सा स्टीम वेपराइजर मशीन से क्रिएट करें और बच्चा उसको पैसिवली दूर से इनहेल करता है तो नेजल कंजेशन में आराम आता है। दूसरी टेक्निक ये होती है कि बाथरूम के अंदर हॉट शावर ऑन करके आप थोड़ी देर छोड़ दें और स्टीम वहाँ कलेक्ट होने दें। उसके बाद थोड़ी देर बाद जब स्टीम बन जाता है तो आप शावर को बंद करके गोद में बच्चे को लेके थोड़ी देर तक 10 मिनट तक अगर आप बाथरूम के अंदर खड़े होते हैं तो बच्चा पैसिवली स्टीम इनहेल कर लेता है और उससे भी नेजल कंजेशन में आराम आ जाता है। दो, दूसरी जो टेक्निक बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों को Cold में रिलीफ दिलाने के लिए है वो है नेजल ड्रॉप का use. Saline nasal drop, saline nasal drop आप रेगुलरली बच्चों की, स्पेशली जो छोटे बच्चे हैं, एक साल से कम उम्र के बच्चे हैं, वो सिर्फ नाक से सांस लेते हैं, तो उनको सलाइन नेजल ड्रॉप आप रेगुलरली डाल सकते हैं। दो ड्रॉप, एक से दो ड्रॉप आप दिन में चार से छः बार डाल सकते हैं और उससे उनकी जो नोज़ है वो क्लीन हो जाती है और उससे उनको सांस लेने में आराम आती है। नेज़ल ड्रॉप कैसे डालना है, बल सकर के मदद से नोज़ को कैसे क्लीन करना है, इसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया है, वो वीडियो आप ज़रूर देखें, तो उससे आपको बच्चों की नोज़ क्लीनिंग के बारे में काफ़ी जानकारी मिलेगी। थर्ड जो टेक्निक है जो बच्चों को Cold के वक्त हेल्प करती है, वो अगर आपका बच्चा छः महीने से ऊपर है तो उसको थोड़ा बहुत अगर आप गुनगुना गर्म पानी पीने को देते हैं तो जो गले में जो इरिटेशन होती है या थ्रोट कंजेशन होती है, गले में जो खराश होती है, उसमें आराम मिलता है। तो थोड़ा बहुत गुनगुना गर्म पानी या फिर ल्यूक वार्म सूप आप दे सकते हैं, कोई भी वेजिटेबल सूप दे सकते हैं, तो उससे गले में आराम आता है, बच्चे को कंफर्टेबल फील होता है और थोड़ी बहुत सूप से एनर्जी भी मिलती है। और फोर्थ जो टिप है वो है ह्यूमिडिफायर का आप यूज़ कर सकते हैं। ड्राई एयर क्या करती है, हमारे नेजल या थ्रोट सेक्रेशंस को ड्राई और बना देती है, जिससे कि पैसेज में, हमारे जो ब्रीदिंग पैसेज है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन होता है। तो अगर आप ह्यूमिडिफायर का यूज़ करते हैं तो रूम की जो एयर है वो मॉइस्ट होती है और उससे बच्चों को ब्रीदिंग में आसानी होती है। फिफ्थ जो इम्पोर्टेंट टिप है वो ये है कि अगर बच्चे को सर्दी खांसी है और बच्चा सो रहा है तो उस टाइम पे आप बच्चे के सिर वाले हिस्से को थोड़ा ऊपर रखें, ताकि जो सेक्रेशंस हैं, जो सलाइवा है, नेजल म्यूकस है और जो म्यूकस बनता है हमारे थ्रोट में, वो थोड़ा सा गले में फंसे नहीं और आसानी से नीचे चला जाए, जिससे कि बच्चों को कई बार खांसी होती है, गले में हमारा जो म्यूकस फंस जाता है उससे ब्रीदिंग की पैसेज में रुकावट होती है और उससे बच्चों को खांसी सर्दी की वजह से काफ़ी डिफ़िकल्टी होती है। तो उस रुकावट को कम करने के लिए अगर बच्चे के हेड एंड को अगर हम थोड़ा ऊपर करते हैं तो उससे बच्चों को काफ़ी आराम आता है। एक और इंपॉर्टेंट टिप जो यूज़ की जा सकती है छोटे बच्चों में Cold या नोज ब्लॉक में रिलीफ दिलाने के लिए, वो है यूकेलिप्टस ऑयल से बने हुए बेबी रब आते हैं जो तीन महीने से ऊपर के बच्चों के लिए यूज़ किए जा सकते हैं। इसमें आ, कई सारे कंपनीज के आते हैं, मामा अर्थ का आता है बेबी रब, या हिमालय का आता है, या फिर बेबी हग कंपनी का बेबी रब आता है। इन सब में जो कॉमन इंग्रेडिएंट है यूकेलिप्टस ऑयल है। ध्यान रखें कि जो बच्चे दो साल से कम उम्र के हैं उनमें आप सिर्फ यूकेलिप्टस ऑयल वाला बेबी रब यूज़ करें, ऐसा बेबी रब यूज़ ना करें जिसमें कैम्फर और मेंथॉल हो, क्योंकि कैम्फर और मेंथॉल कई बार बच्चों को इरिटेट करता है, छोटे बच्चों को जो स्पेशली दो साल से कम उम्र के होते हैं उनके ब्रीदिंग पैसेज को इरिटेट करता है। तो बेबी रब वो वाला यूज़ करें जिसमें यूकेलिप्टस ऑयल हो, तो उससे यूकेलिप्टस ऑयल की स्मेल से कई बार हमारे नेजल पैसेज को सूदिंग होती है, सूदिंग होती है और सूदिंग से जो नेजल पैसेज वो आसानी से खुल जाती है। इसको आप बच्चे की चेस्ट पे थोड़ा बहुत आप ये बेबी रब लगा सकते हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टिप है, वो दो बहुत इंपॉर्टेंट टिप है जो एक साल से बड़े बच्चों में हम यूज़ कर सकते हैं। जो नंबर सेवन टिप है वो है हनी। हनी मतलब मधु, शहद का यूज़ हम कर सकते हैं। शहद जो है कफ में एक बहुत इफेक्टिव रेमेडीज़ है और इसके ऊपर काफ़ी रिसर्च हुआ है और रिसर्च में ये देखा गया है कि शहद के यूज़ से बच्चों को खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। कफ के वक्त शहद एक अच्छी इफेक्टिव रेमेडी है जिसका आप यूज़ कर सकते हैं। बच्चे को एक चम्मच आप अगर सोने के टाइम पे देते हैं तो इससे देखा जाता है कि बच्चों को सोने में काफ़ी आराम मिलता है और खांसी भी कम हो जाती है। वैसे भी हम बच्चों को शहद एक से दो चम्मच दिन में दे सकते हैं। मीठा होता है तो इसलिए बच्चे आसानी से शहद ले भी लेते हैं। नंबर एट जो टिप है वो है टर्मरिक मिल्क, मतलब हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध जो है, हल्दी और दूध हम अपने कल्चरल प्रैक्टिस के हिसाब से रेगुलरली लेते हैं, तो हल्दी वाला दूध जो है वो कफ में बहुत इफेक्टिव होता है, क्योंकि हल्दी में एक एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है जिसका नाम कुरकुमिन है। ये कुरकुमिन जो होता है इसमें एंटी इन्फ्लामेटरी, मतलब जो बच्चों की ब्रीदिंग पैसेज में जो सूजन है उसको कम करने की प्रॉपर्टी होती है। लोकल जो सूजन है या फिर जो कफ कोल्ड में दिक्कत होती है उसको कम करने में ये जो टर्मरिक मिल्क है ये काफ़ी मदद कर सकता है। टर्मरिक मिल्क बनाने के लिए आप उबलते हुए दूध में आधा या एक चम्मच हल्दी का पाउडर डाल दें, उसके बाद उसको पाँच से सात मिनट उबाल करें। जब वो ठंडा हो जाए तो उसमें एक चम्मच हनी और एक चुटकी पेपर का पाउडर आप डाल के बच्चों को दे सकते हैं। इससे बच्चों को काफ़ी फ़ायदा होता है। जैसे कि मैंने बताया कि टर्मरिक में कुरकुमिन नाम की एक एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है, जिसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जिससे बच्चों को कफ कोल्ड में काफ़ी आराम मिलता है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट होम रेमेडी है वो है सॉल्ट वाटर गार्गल। तो गार्गलिंग जो है वो छः साल से बड़े बच्चे ही कर सकते हैं। तो हल्का गुनगुना गर्म पानी उसमें आप एक चम्मच नमक डाल के बच्चे को गार्गलिंग के लिए तीन से दो से तीन बार आप कर सकते हैं। उससे क्या होता है, अगर थ्रोट पेन है या फिर गले में खराश है या फिर गले में दर्द हो रहा है तो उससे बच्चे को काफ़ी आराम मिलता है। तो जो भी मैंने ये होम रेमेडीज़ बताए हैं ये कॉमन कोल्ड के लिए है। अगर आपके बच्चों को कोई भी सीरियस लक्षण है, जैसे कि तेज़ बुखार आना, बुखार का पैरासीटामोल से नहीं उतरना, बच्चा तेज़ी से सांस ले रहा है या सांस लेने में बच्चे को दिक्कत हो रही है, या फिर बच्चे के छाती में गड्ढे पड़ रहे हैं, या फिर बच्चा खाना बंद कर दे रहा है, या फिर पेशाब कम कर रहा है, बच्चा बहुत लेथार्जिक हो गया है, दिन भर सो रहा है, एक्टिव नहीं है, खेल नहीं रहा है, ऐसी सिचुएशन में, सीरियस कंडीशन में कभी भी आपको सिर्फ होम रेमेडीज़ नहीं करनी है, आपको ज़रूर डॉक्टर को दिखाना है और डॉक्टर से कंसल्ट करके सही दवाइयाँ लेना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा भी जिन बच्चों को कफ की प्रॉब्लम एलर्जी की वजह से या एज़मा की वजह से होता है, उनको भी अलग तरह की medications की ज़रूरत पड़ती है और उस सिचुएशन में भी आपको अपने Pediatrician की मदद से सही दवाइयाँ लेने की ज़रूरत है।
सिर्फ होम Home Remedies में ऐसी कंडीशंस में ट्रीटमेंट करना सेफ नहीं है। अब हम बात करेंगे कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट थेरेपीज़ की जो कफ कोल्ड के वक्त हमें अपने से नहीं करना है और डॉक्टर के परामर्श से करना है। उसमें एक नंबर चीज़ तो ये है कि नेबुलाइजेशन, जो नेबुलाइजेशन है वो एक स्पेशल तरह की ट्रीटमेंट है जिसमें इनहेल इनहेल फॉर्म में हम मेडिकेशन देते हैं चेस्ट कंजेशन रिड्यूस करने के लिए। तो जब भी आप नेबुलाइजेशन का प्रयोग कर रहे हैं तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके उनकी ओपिनियन के अकॉर्डिंग ही सही दवाई से नेबुलाइज करना है। किसी भी दवाई से नेबुलाइज करने से पहले आपको डॉक्टर का ओपिनियन लेना ज़रूरी है, क्योंकि हर दवाई एक तरह से काम नहीं करती है और स्पेसिफिक दवाई का स्पेसिफिक रोल होता है। तो नेबुलाइजेशन आप बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के ना करें। दूसरी चीज़ है जो है कोई भी एंटीबायोटिक लेने की, एंटीबायोटिक्स का यूज जो है डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन प्रिस्क्रिप्शन के मुताबिक सही टाइम पे सही डोज में करना चाहिए, सही ड्यूरेशन के लिए करना चाहिए। अपने मन से दो दिन या एक दिन का आधा एंटीबायोटिक कोर्स देने से कोई फ़ायदा नहीं होता है, उससे रादर बच्चों को नुकसान होता है, आगे चल के बच्चों को एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस की प्रॉब्लम आ सकती है। तो एंटीबायोटिक तभी ले जब डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब किया हो, सही डोज में ले और सही ड्यूरेशन तक ले, क्योंकि ये एक मिस्टेक पेरेंट्स बहुत करते हैं। जब बुखार आता है तो वो अपने मन से एंटीबायोटिक शुरू कर देते हैं और जैसे ही बुखार उतर जाता है तो आधे अधूरे कोर्स में वो एंटीबायोटिक कम कर, बंद कर देते हैं। तो एंटीबायोटिक शुरू करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि किस बैक्टीरिया के लिए हम कौन से एंटीबायोटिक यूज़ कर रहे हैं और वो डॉक्टर की मदद से ही आप कर सकते हो। तो अपने मन से एंटीबायोटिक प्लीज़ स्टार्ट ना करें। फाइनली कफ सिरप के बारे में बात करते हैं। तो कफ सिरप्स जो होती हैं वो भी अलग-अलग इंग्रेडिएंट्स की बनी होती हैं और हर बार बच्चे को एक ही कारण से कफ नहीं होता है। कई बार बच्चों को गले की इन्फेक्शन की वजह से कफ होता है, कभी कॉमन कोल्ड की वजह से थोड़ा बहुत कफ होता है, कभी चेस्ट कंजेशन वीजिंग की वजह से कफ होता है। तो हर बार अलग तरह की कफ सिरप की ज़रूरत होती है। तो कफ सिरप भी एक ऐसी चीज़ है जो चेस्ट को चेक करने के बाद, थ्रोट चेक करने के बाद डॉक्टर डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सी कफ सिरप किस बच्चे के लिए कब देना है। तो जनरली मैं यही एडवाइस करूंगा कि कॉफ सिरप्स भी बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के आप यूज़ ना करें। बात करेंगे कि कॉमन कोल्ड से बच्चों को बचाने के लिए हम क्या कर सकते हैं। तो देखिए, कॉमन कोल्ड से बचाने के लिए उन सब चीज़ों का प्रैक्टिस करना है, क्योंकि एक रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन होता है जो छींकने से, खांसी से फैलता है, रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट्स के माध्यम से फैलता है। तो इसमें मास्क पहनना बहुत इफेक्टिव होता है, हाथों को बार-बार धोना बहुत इंपॉर्टेंट है, खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद, बाहर से घर से आने के बाद हाथ धोने से, साबुन से हाथ अगर हम धोते हैं तो इससे हम इन्फेक्शन से बच सकते हैं। तीसरी जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो फ्लू की वैक्सीन जो आती है, इन्फ्लुएंजा एक टाइप ऑफ रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन है जो काफ़ी सीरियस फॉर्म ले लेता है, वो बच्चों को इन्फ्लुएंजा वायरस की इन्फेक्शन से बचाता है। इन्फ्लुएंजा वायरस के बारे में मैंने एक सेपरेट वीडियो बनाया है कि कितने एज में कितने सारे डोजेज लेने पड़ते हैं। इसके अलावा भी अगर किसी को घर पे सर्दी खांसी है या फिर बुखार आया हुआ है, तो ऐसे लोग छोटे बच्चों के पास जाने से बचें, बच्चों से दूर रहें। अगर मदर को अपने बच्चे को फीड करना है और मदर को सर्दी खांसी हुई है तो मदर भी मास्क पहन के करें, बच्चों को छूने से पहले अपने हैंड वॉश अच्छे से कर लें। तो इस तरह से हम थोड़ा बहुत बचा सकते हैं। अगर दूसरे सिबलिंग्स को भी अगर सर्दी खांसी हो रखी है तो ट्राई करें कि वो बच्चों के पास, छोटे बच्चों के पास ना आएँ, क्योंकि उससे एक दूसरे के बीच में, बच्चों के बीच में इन्फेक्शन फैलने का चांस रहता है। अब बात करेंगे कि कब हमें इन सिचुएशंस में कफ या कोल्ड के टाइम पे डॉक्टर से कंसल्ट करना है। देखिए, कफ कोल्ड के साथ अगर हाई फीवर आ रहा है या फिर फीवर पैरासीटामोल से नहीं उतर रहा है तो ये एक समय है जब आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है। इसके अलावा जैसे मैंने बताया कि अगर बच्चों को बहुत ज़्यादा खांसी हो रही है, नॉन स्टॉप कफिंग हो रही है, या फिर ऐसा है कि बच्चे को खांसी के साथ साथ सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तेज़ सांस ले रहा है बच्चा, या फिर बच्चे के छाती में गड्ढे पड़ रहे हैं, या बच्चा खाना बंद कर दे रहा है, या फिर उसकी पेशाब कम हो गई है, पानी नहीं पी पा रहा है, तो ऐसी सिचुएशन में डॉक्टर के पास जाना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा भी अगर बच्चा बहुत वीक हो गया है, लेथार्जिक हो गया है, तो अगर बच्चों को ऐसे सीरियस लक्षण हैं तो आप अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें। डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद सही दवाई लें, या फिर अगर ज़रूरत पड़े तो आप ज़रूर इमरजेंसी में भी जाके इमीडिएटली हेल्प लें। मैं आशा करता हूँ कि बच्चों की कॉमन कोल्ड के रिगार्डिंग जो भी आपके प्रश्न हैं उसका उत्तर आपको मिल गया होगा। अगर इस वीडियो की जानकारी से आपको कोई भी मदद मिली है तो दूसरे पेरेंट्स के साथ ज़रूर शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, क्योंकि आगे चल के भी हम बच्चों की हेल्थ के रिलेटेड बहुत सारे इंपॉर्टेंट वीडियो लाने वाले हैं, तो उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी अगर आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं। Thank you.
इस वीडियो में दी गई सारी जानकारी और सुझाव सामान्य स्वास्थ्य जानकारी है। किसी भी सुझाव का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर की एडवाइस या सहमति जरूर लें।